सभी साथियों को Kumar Rajesh का नमस्कार। दोस्तों, नवरात्रि के दूसरे दिन माता BRAHMCHARINI की पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन माता BRAHMCHARINI के चरणों में अपने मन को लगाना चाहिए। BRAHMCHARINI माता दुर्गा जी का दूसरा रूप है। नवरात्रि के दूसरे दिन माता BRAHMCHARINI की उपासना की जाती है। BRAHMCHARINI का अर्थ है तपस्या का आचरण करने वाली, अर्थात जो माता तप का आचरण करने वाली हैं वह BRAHMCHARINI हैं। भगवान शंकर को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए माता पार्वती ने घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण देवी को BRAHMCHARINI के नाम से जाना जाता है। कहते हैं माँ BRAHMCHARINI देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन माता के इसी रूप की उपासना की जाती है। भगवान शंकर को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए देवी ने कठिन तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश्चारिणी और BRAHMCHARINI के नाम से पुकारा जाने लगा। इन्होंने एक हजार वर्ष तक केवल फल फूल खाकर तप किया और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक टूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रहीं। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रहीं। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण इन्हें अपर्णा नाम से भी पुकारा जाने लगा। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया था। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने BRAHMCHARINI की तपस्या को अभूतपूर्व पुण्य कृत्य बताया, सराहना की और कहा, हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की। ऐसी तपस्या सिर्फ आपके लिए ही संभव थी। आपकी मनोकामना परिपूर्ण होगी और भगवान चंद्रमौली शिव जी आपको पति के रूप में प्राप्त होंगे। आप तपस्या छोड़कर आप घर चले जाइए। आपके पिता भी आपको बुलाने के लिए आ रहे हैं। लेकिन देवी ने जब तक शंकर भगवान को प्राप्त नहीं किया तब तक वो तपस्यारत ही रहीं और माता अपनी तपस्या में सफल हुई और उन्होंने भगवान शंकर को अपने पति के रूप में प्राप्त कर ही लिया। देवी को प्रसन्न करने के लिए जो मंत्र है वह मैं आपको बता देता हूँ। दधाना कर पद्माभ्याम अक्षमाला कमंडलु देवी प्रसीदतु मयि ब्रह्मचारिण्यनुत्तमा। नवरात्रि के दूसरे दिन अक्षमाला और कमंडल धारण करने वाली देवी BRAHMCHARINI की पूजा करने से सभी प्रकार की इच्छाओं की पूर्ति होती है।
माता BRAHMCHARINI को शक्कर का भोग अत्यंत प्रिय है, इसलिए नवरात्रि के दूसरे दिन माता को शक्कर का भोग लगाकर घर के सभी सदस्यों में बांटना चाहिए। मान्यता है कि इससे आयु की वृद्धि होती है। तो साथियों, आपको नवरात्रि के दूसरे दिन माता BRAHMCHARINI की पूजा का महत्व समझ में आ गया होगा। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। नमस्कार, सदा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय माता BRAHMCHARINI.